Hello friends, मैं हूँ गीत। स्वागत है आप सभी का मेरे channel gardening with Geet Kumar में। आज कुछ बहुत ही खूबसूरत Indoor और hanging baskets में लगा के रखने वाले पौधे लेकर आई हूँ। ये जो plants हैं बहुत ही easy to maintain, easy to care plants होते हैं। ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं होती है इन plants के ऊपर। सुबह की जहाँ पे हल्की धूप मिलती है इन plants को, वहाँ पे अगर रखते हैं आप तो इन plants की ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा होता है। Plants बहुत जल्दी ग्रो होते हैं। तो ऐसे ही कुछ plants लाई हूँ, सबके नाम शेयर करूँगी, plants भी शेयर करूँगी। अच्छा लगे वीडियो आप लोगों को तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें मेरे channel gardening with Geet Kumar को। तो स्टार्ट करती हूँ वीडियो फ्रेंड्स। तो पहला जो plant है आज का, ये देखिए, ये है मॉन्स्टेरा plant. इसकी बहुत सारी वैरायटीज़ आती हैं। इसे स्विस चीज़ भी कहा जाता है और इसे ब्रोकन हार्ट plant के नाम से भी जाना जाता है। इस plant की खूबसूरती इसकी पत्तियों से ही है, जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे फ्रेंड्स। कितनी खूबसूरती से ऐसा लगता है कि किसी ने काट दिया है कैंची से, इसे डिज़ाइन बना दिया हो, लेकिन ये नेचुरली ही निकलते हैं। सारी पत्तियाँ इसकी जो निकलती हैं वो अपने आप निकलती हैं इसी तरह की सारी की सारी। तो इसी में इसकी खूबसूरती है। ये एक बहुत ही खूबसूरत ऑर्नामेंटल plants होते हैं। सुबह की हल्की धूप इन plants को मिलती है तो बहुत अच्छी तरह से ग्रो होते हैं। तो ये था मॉन्स्टेरा यानी कि स्विस चीज़, जिसे ब्रोकन हार्ट भी कहते हैं। hanging baskets में बहुत खूबसूरत लगेंगे अगर आप लगा कर रखते हैं। तो नेक्स्ट जो plant है गोल्डन मनी plant, इसे पोथोस के नाम से भी जाना जाता है। इसकी खूबसूरती इसके गोल्डन गोल्डन जो इसकी पत्तियां हैं, गोल्डन लीव्स हैं, उससे इसका नाम गोल्डन मनी plant पड़ा है। अगर इसके पत्तियों का रंग आप लोगों को फ्रेंड्स गोल्डन ही जैसा कि इसमें निकल रहा है, इसका जो ओरिजिनल कलर है, नेचुरल कलर जो है इसका, अगर आप लोगों को बनाए रखना है तो आप लोग सुबह की हल्की धूप इन plants को सुबह की एक से दो घंटे की ज़रूर दिखा दिया करें, तभी इसकी जो पत्तियां हैं वो गोल्डन कलर की निकलेंगी। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं, बिल्कुल कम्प्लीटली Indoor रखते हैं जहाँ इन plants को ब्राइट लाइट तो मिलती है लेकिन धूप नहीं मिलती है, तो इन plants की जो पत्तियां हैं वो अपने आप ही ग्रीन कलर में चेंज हो जाती हैं। जैसा कि नॉर्मल मनी plants जो आते हैं वो वैसे चेंज हो जाएंगे, वैसे गोल्डन कलर इसका ख़त्म हो जाएगा। तो इसीलिए इसे हमेशा धूप ज़रूर दिखा दिया करें। घर के अंदर भी आपने लगा के रखा हो तो इस इसे वीक में कम से कम दो से तीन बार सुबह की एक से दो घंटे की धूप ज़रूर दिखाया करें, ताकि इसका जो गोल्डन कलर है वो मेंटेन रहे। और ये भी मैंने भी इसे लगाया हुआ है फ्रेंड्स, इसे देखिए hanging बास्केट में ही बहुत ही खूबसूरत लगता है। किसी भी जगह में लगा दें तो इसकी पत्तियां ग्रो होती हैं और नीचे की तरफ झुकती चली आती हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगती हैं, प्यारी लगती हैं।
तो ये था गोल्डन मनी प्लांट। इसके बाद जो नेक्स्ट प्लांट है, ये देखिए फ्रेंड्स, ये है फिलोडेंड्रन ब्रासील कहते हैं इस प्लांट को। फिलोडेंड्रन प्लांट्स की वैसे तो बहुत सारी वैरायटीज़ होती हैं, उसी में से एक वैरायटी है ये फिलोडेंड्रन ब्रासील। ये वेरीगेटेड वैरायटी है। इसकी पत्तियाँ बहुत ही खूबसूरत होती हैं, सफ़ेद और हरे रंग की मिली हुई होती है, कॉम्बिनेशन बहुत प्यारा दिया हुआ है। किसी भी हैंगिंग बास्केट में ये सारे प्लांट्स अगर आप लगा के रखें तो बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। एक लाइन में अगर आपका टेरेस है बड़ा तो आप ऊपर की तरफ लगा कर रख सकते हैं किसी रॉड में अटका कर, तो बहुत ही प्यारा लगता है ये। इसकी पत्तियाँ फ्रेंड्स ये देखिए नीचे की तरफ निकलती जा रही हैं, तो ऊंची जगह में टांग कर रखें तो ये पत्तियाँ नीचे की तरफ झुकती चली जाती हैं, जो कि बड़े ही प्यारे लगते हैं और इनको कटिंग से बहुत आसानी से लगा सकते हैं आप। नेक्स्ट जो प्लांट है स्पाइडर प्लांट, इसकी भी बहुत सारी वैरायटीज़ आती हैं। इसे क्लोरोफाइटम कोमोसम भी कहते हैं। स्पाइडर प्लांट्स को ये बहुत अच्छे एयर प्यूरीफायर प्लांट्स होते हैं और इनकी भी बहुत सारी वैरायटीज़ होती हैं और ये वेरीगेटेड वैरायटी है। इसकी नॉर्मल पत्तियों वाली, नॉर्मल ग्रीन कलर की पत्तियों वाले भी प्लांट्स आते हैं स्पाइडर प्लांट्स के, तो ये भी हैंगिंग बास्केट्स में बहुत ही प्यारे लगेंगे। जो स्पाइडर प्लांट्स होते हैं ये आप इसको Outdoor भी रख सकते हैं, जहाँ पे इन प्लांट्स को धूप अच्छी मिल जाती है तो भी वहाँ पे अच्छी तरह से सर्वाइव करते हैं। बहुत ही easy to care, easy to maintain plants होते हैं ये सारे। इसके अलावा फ्रेंड्स ये देखिए, ये भी मनी प्लांट की ही एक वैरायटी है, नॉर्मल ग्रीन पत्तों वाली है। इसको मैंने कटिंग से ग्रो किया है और इसको भी मैंने हैंगिंग बास्केट में ही लगाया है। बहुत अच्छी तरह से ग्रो हो रहा है और बड़े ही प्यारे लगते हैं। इसकी ग्रोथ फ्रेंड्स ये देखिए कितनी अच्छी हो रही है। और एक और मैंने लगाया हुआ है हैंगिंग बास्केट में ही उसको, मनी प्लांट को, उसमें बहुत अच्छी ग्रोथ हो रही है। काफ़ी उसकी जो ब्रांचेस है काफ़ी लंबी लंबी हो गई हैं, तो बहुत ही प्यारे लगते हैं वैसे। तो आप लोग भी ऐसे लगा कर रख सकते हैं, उसकी कटिंग ग्रो कर सकते हैं। मैंने तो कटिंग से ही सारे प्लांट्स ग्रो किए हैं मनी प्लांट्स के। इसके अलावा ये जो प्लांट है फ्रेंड्स मार्बल क्वीन है, मार्बल क्वीन इसको बोलते हैं। मनी प्लांट की ही वैरायटी है, बहुत अच्छे एयर प्यूरीफायर होते हैं। और मनी प्लांट्स की जैसा कि आप लोग जानते ही होंगे कि बहुत सारी वैरायटीज़ होती हैं, तो उसी में से एक ये है। तो इसको भी आप हैंगिंग बास्केट में लगा कर रख सकते हैं। इसके अलावा वंडरिंग ज्यू, इसको भी आप लगा कर रख सकते हैं, कटिंग से ग्रो कर सकते हैं बहुत आसानी से, बहुत सारे प्लांट्स बना सकते हैं। तो बहुत ही प्यारे लगेंगे सारे के सारे प्लांट्स। और लास्ट में फ्रेंड्स ये दिखाऊं, ये है बेबी सनरोज़ का प्लांट। इसमें रेड कलर के छोटे-छोटे फ्लावर्स आते हैं जो कि बड़े ही प्यारे लगते हैं।
इसमें अभी बर्ड बन रहा है, इसकी कली बन रही है और फ्लावरिंग होगी तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो ये था बेबी सनरोज़। ये भी कम्प्लीटली Outdoor plants होते हैं बेबी सनरोज़। सुबह की तीन चार घंटे की धूप मिलती है तो बहुत अच्छी तरह से इसमें फ्लावरिंग होगी। और किसी भी प्लांट में अगर आपके फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो प्लांट को धूप ज़रूर दिखाएँ। बिना धूप के प्लांट्स हेल्दी ग्रोथ नहीं कर पाते हैं और फ्लावरिंग भी रुक जाती है। कभी-कभी तो धूप की कमी की वजह से जो फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं उसमें फूल आना बंद हो जाते हैं। तो धूप बहुत ज़रूरी है प्लांट्स के लिए, चाहे वो Outdoor प्लांट हो चाहे वो Indoor plants हो। तो यही था आज का हमारा plant video friends. I hope आप लोगों को पसंद आया होगा। आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें मेरे channel gardening with geet kumar को। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye friends, take care.